सच्चाई यही है कि ये करप्शन और क्राइम करने वाले लोग बड़े बड़े निवेशक को खोजते हैं, अब बाद में उसका दोहन और शोषण करते हैं। आज आरती उतार रहे हैं हर देश के प्रधानमंत्री जी को, इनके नाम पर भरमाने का और कलंकित करने का प्रयास कर रहे हैं। यही चरित्र राजद, जदयू और कांग्रेस के लोगों का है। रैली रद्द हो गया है, लेकिन बनारस महादेव की धरती पर ये जरूर जाएं। नेता प्रतिपक्ष के नाते मेरा विनम्र आग्रह है मुख्यमंत्री जी से,
नमस्कार, मैं मनीष और आप देख रहे हैं मीडिया दर्शन। बिहार विधानसभा नेता प्रतिपक्ष विजय सिन्हा ने नीतीश कुमार पे करारा हमला बोला है। उन्होंने कहा है कि बनारस जाते नीतीश कुमार तो ज़्यादा अच्छा होता, क्योंकि महादेव उनको सद्बुद्धि देते और जिस प्रकार से सांस्कृतिक धरोहर का सम्मान नरेंद्र मोदी बनारस में कर रहे हैं और सांस्कृतिक धरोहरों को आगे बढ़ा रहे हैं, उसी तरीके से बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार बिहार आकर के मोक्ष की भूमि गया को, भक्ति की भूमि पटन देवी को बेहतर बनाने का प्रयास करते, लेकिन इनकी सद्बुद्धि जो है नहीं मिल पा रही है, इन्हें बनारस जाने चाहिए थे। आइए सुनते हैं विजय सिन्हा ने क्या क्या कुछ कहा है।
आते आरोग्यता प्रदान करते, महादेव के मुक्ति के धाम में भगवान सद्बुद्धि भी देते और अपनी सांस्कृतिक विरासत का सम्मान जैसे बनारस में देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने किया है, ये भी बिहार में आके हमारे शक्ति की भूमि माँ जानकी का, भक्ति की भूमि पटन देवी का और मुक्ति की भूमि मंगला गौरी गया का उत्थान करते। रैली रद्द हो गया है, लेकिन बनारस महादेव की धरती पर ये जरूर जाएं। नेता प्रतिपक्ष के नाते मेरा विनम्र आग्रह है मुख्यमंत्री जी से कि एक बार आप बनारस जरूर जाएं।
लेकिन जानकारी
लेकिन जदयू के नेता तो अब ये कह रहे हैं कि बनारस में जो है यूपी में योगी की सरकार है और वहाँ प्रशासन की वजह से जो है तमाम चीजें हुई है सहयोग में।
सहयोग नहीं
देखिए, भाजपा संवैधानिक संस्था संवैधानिक पद पर का सम्मान करता है। भाजपा बिहार के तरह नेता प्रतिपक्ष की आवाज़ को दबाने का सड़क पर भी और सदन में भी, प्रेस मीडिया में नेता प्रतिपक्ष के आवाज़ को अंतिम पेज में, अंतिम कॉलम में पांच लाइन में डलवाने का विज्ञापन का भय दिखा करके ये वातावरण नहीं बनाता है। हर दल के नेताओं को सम्मान मिलता है और कार्यक्रम का अवसर मिलता है।
ए, एक एक सवाल है, दो दिवसीय इन्वेस्टर मीट हुआ जिसमें अडानी ग्रुप ने भी जो है शेयर किए हैं। अडानी की काफी आलोचना जो है विपक्ष के लोग करते हैं, तो क्या कहेंगे?
वही तो इनका असली चरित्र दिखाई पड़ा कि अडानी को आरती उतार करके, कल जोड़ करके बिहार में बुला करके इन्वेस्ट करवाने के लिए आज आरती उतार रहे हैं हर देश के प्रधानमंत्री जी को, इनके नाम पर भरमाने का और कलंकित करने का प्रयास कर रहे हैं। यही चरित्र राजद, जदयू और कांग्रेस के लोगों का है। सच्चाई यही है कि ये करप्शन और क्राइम करने वाले लोग बड़े बड़े निवेशक को खोजते हैं, अब बाद में उसका दोहन और शोषण करते हैं।
तो आपने सुना विजय सिन्हा सीधे तौर पे ये कहते हुए नजर आ रहे हैं कि महादेव की पूजा अर्चना करना चाहिए था बनारस जाकर के, ताकि इनको सद्बुद्धि मिले, क्योंकि नरेंद्र मोदी जिस तरीके से सांस्कृतिक विरासत को आगे बढ़ाने में लगे हैं, उसी तरीके से बिहार के सांस्कृतिक विरासतों को बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार आगे बढ़ाते। साथ ही साथ इन्वेस्टर समिट को लेकर के भी उन्होंने कहा कि जो हमेशा अडानी अंबानी को गाली देते थे, आज वो अडानी अंबानी को निमंत्रण दे रहे हैं और कह रहे हैं कि निवेश करें। ये निवेश इसलिए करवा रहे हैं क्योंकि यहाँ जंगल राज है और अपराधियों का डर दिखा करके औद्योगिक लोगों को दोहन करने वाले हैं। इस तरह के तमाम अपडेट के लिए देखते रहे मीडिया दर्शन। धन्यवाद।